Hello students and welcome back to my channel Siraj shaikh degree study. आज managerial decision का लेक्चर नंबर 6 है जिसमें हम कवर करेंगे नए points of managerial decision. Start करेंगे आज का class. In the previous lecture managerial decision का अपन ने कुछ कॉस्ट शीट वाले सम्स लिए थे, आज थोड़ा सा अपग्रेड करेंगे। अ, ये जो टॉपिक अभी करने वाले हमने फर्स्ट लेसन में कवर किया है already, PV ratio, break even point, ये वही चीज होने वाला है, बट थोड़ा सा अपग्रेडेड वर्जन में होगा। जैसे क्वेश्चन नंबर 1 दिख रहा है यहाँ पे, Vijaya chemi-, sorry, Vijay chemical limited has two factories with a similar plant and machineries for the manufacturing of a chemical liquid. The board of directors of the company had expressed the desire to merge them and run them as a one integrated unit. The following data are available in respect of these two factories. Companies का कैपेसिटी, दो फैक्ट्री है, factory A and factory B, but factory A कितना परसेंट काम कर रहा है? 60%। फैक्ट्री बी कितना परसेंट काम कर रहा है? 100%। जब मैं कोई प्रोडक्ट को मर्ज करूंगा तो 100% मर्ज करूंगा, ऐसा नहीं कि भाई तेरा थोड़ा ही ले रहा हूं बाकी सब मेरा ले रहा हूं, नहीं। यहाँ पे दोनों कंपनी मर्ज होने का डिसाइड कर रहे तो पूरा कंपनी मर्ज होगा। मतलब जब भी मर्जिंग आप करोगे तो याद रखना कि अगर ये पूरा कैपेसिटी नहीं है तो उसको 100% कैपेसिटी में कन्वर्ट करने का एंड then मर्ज करने का। मर्जर में समझ में आया क्या करना है? 100% कैपेसिटी को दूसरे के साथ 100% में ही मर्ज करना है। ये चीज हम इसमें सीख रहे हैं। आगे दिया है सेल्स दिया है, वेरिएबल कॉस्ट दिया है, फिक्स्ड कॉस्ट दिया है। You are required to find out what should be the capacity of merge factory to be operated for break even. क्या पूछा गया है? What should be the capacity of merge factory. Capacity of merge factory मतलब 100% कितना कैपेसिटी आएगा ये पूछा गया है। आगे पूछा गया है to be operated for break even point, तो ब्रेक इवन पॉइंट के लिए कितना कैपेसिटी की जरूरत है वो पूछा गया है। आगे पूछा गया है what is the profitability of working 80% of integrated capacity. अगर 80% पे काम कर रहे हैं तो कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी क्या है ये पूछा गया है। प्रॉफिटेबिलिटी मतलब पीवी रेशियो।
प्रॉफिटेबिलिटी का मतलब क्या है? पीवी रेशियो। तो यहाँ पे पीवी रेशियो पूछा गया है। आगे पूछा गया है what sales will give overall profit of 6 lakhs. तीन क्वेश्चन है। सबसे पहला ब्रेक इवन पॉइंट पे कितना परसेंट कैपेसिटी है, फिर 80% कैपेसिटी पे पीवी रेशियो क्या है, और पूछा गया है सेल्स और अ प्रॉफिट ऑफ सिक्सटी, सॉरी, 6 लैक्स। हमने लिखा था आरओएस वाला सम, रिक्वायर्ड ऑफ सेल्स वाला sum, fix cost plus desire profit upon PV ratio वाला, उससे हम सेल्स फाइंड करेंगे। तीनों क्वेश्चन सिमिलर नेचर के, एक दो सम करवाऊंगा तो आपको और कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तीनों सम सेम टू सेम है। स्टार्ट करता हूँ सॉल्व करने के लिए, देखते हैं। तो सबसे पहला हम स्टार्ट करेंगे किससे? सेल्स से। सेल्स में माइनस होगा वेरिएबल, तो क्या मिलने वाला है? कंट्रीब्यूशन। यहां पे आ जाएगा कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन में माइनस होगा फिक्स्ड, तो मुझे मिल जाएगा प्रॉफिट, बराबर। देर आर टू प्रोडक्ट, यानी कि टू फैक्ट्री ए बी, और हमको इनको मर्ज करना है, तो इधर मैं लिख लेता हूं टोटल, ठीक है, ओके। चलिए स्टार्ट करते, देखते क्या दिया गया। 60% कैपेसिटी कितना है? 12 लाख। अगर 60% कैपेसिटी 12 लाख है तो इस कंपनी का 100% कैपेसिटी कितना? कैसे कैलकुलेट करोगे? क्रॉस मल्टीप्लाई करके, क्योंकि ये सिक्सटी, सॉरी, 12 लाख कितना परसेंट कैपेसिटी पे? 60, तो 100% कितना? क्रॉस मल्टीप्लाई करो, कितना आ रहा है बताओ? 20 लैक्स आई सपोज, शायद 20 लैक्स आएगा, ऐसा लग रहा है मेरे को, बराबर है। तो मतलब 100% कैपेसिटी कितना होगा इसका? 20 लाख। बी का तो 100% कैपेसिटी दिया है 30 लैक्स, तो ये 100% कैपेसिटी कितना है? 30 लैक्स। तो मर्ज हो जाएगा तो कितना सेल्स हो जाएगा? 50 लाख। ये मर्ज सेल्स है, समझाइए। आगे बढ़ेंगे वेरिएबल एक्सपेंसेस पे। तो वेरिएबल दिया है 9 लैक्स, मतलब वंस अगेन ये जो 60% है वो कितना है? 9 लैक्स है। मुझे तो 100% वेरिएबल खर्चा चाहिए, कितना? क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करो, कितना आ रहा है? 15 लाख। ये मुझे क्या मिल गया अरुण? वेरिएबल एक्सपेंसेस। कितना परसेंट? 100%। यहाँ पे वेरिएबल एक्सपेंसेस में मैं लिख दूंगा 100% वैल्यू, यानी कि 15 लाख। इसका 100% दिया हुआ है ऑलरेडी, कितना दिया है? 22 लाख। तो यहाँ पे आ जाएंगे 22 लैक्स। 22 प्लस 15 37 लैक्स।
बीस में पंद्रह जाएगा, कंट्रीब्यूशन आ जाएगा पांच लाख, थर्टी में ट्वेंटी टू जाएगा एट लैक्स, पांच और आठ तेरह लाख, पचास में से थर्टी सेवन माइनस करो तो भी तेरह आएगा। आ जाते हैं फिक्स कॉस्ट पे। फिक्स कॉस्ट कितना है यहाँ पे विनीत? यहाँ पे टू लाख फिफ्टी, कितना परसेंट? सिक्सटी परसेंट। मैं बोलूंगा नहीं, फिक्स कॉस्ट जो होता है वो यूनिट से लेन देन ही नहीं होता है। फिक्स खर्चा फिक्स खर्चा है, उसको हम परसेंटेज में वैल्यू नहीं करेंगे। इसका मतलब यहाँ पे जो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड है दैट इज ऑलवेज फिक्स, वो फिक्स हंड्रेड परसेंट है, दैट इज नॉट सिक्सटी परसेंट। तो इधर हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके वैल्यू नहीं फाइंड करेंगे। Fix will be fix two lakh fifty and four lakhs, point to remember. यहाँ पे आ जाएगा टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, नहीं तो फ्लो फ्लो में आप उससे भी सॉल्व कर दोगे और गलती हो जाएगी। तो ये हो जाएगा सिक्स लाख फिफ्टी थाउजेंड, माइनस करेंगे ये आएगा टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, माइनस करेंगे इधर आ जाएगा फोर लैक्स, बराबर है, ये टोटल हो जाएगा सिक्स लाख फिफ्टी थाउजेंड। डन, यहां तक तो हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं था। बट क्वेश्चन में पूछा क्या गया है? क्वेश्चन में पूछा गया था what should be the capacity of merge factory to be operated for break even. अब इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, पहले ब्रेक इवन फाइंड करना पड़ेगा, और ब्रेक इवन फाइंड करने के लिए सबसे पहला पीवी रेशियो फाइंड करना पड़ेगा। पीवी रेशियो का फॉर्मूला है कंट्रीब्यूशन अपॉन सेल्स इनटू हंड्रेड। किसका चाहिए? मर्ज का चाहिए, तो मर्ज का कंट्रीब्यूशन सेल्स, तो यहाँ पे आ जाएगा कंट्रीब्यूशन यानी कि thirteen lakhs upon fifty lakhs into hundred, तो ये परसेंटेज में आएगा, कितना आ रहा है? Twenty six percent. अभी ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला लिखूंगा। ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला है fix cost upon PV ratio. Fix cost कितना है जी? Six lakhs fifty thousand. PV ratio कितना है? ट्वेंटी सिक्स परसेंट। तो six lakhs fifty divide by twenty six, percentage press कर दो, कितना आया? ब्रेक इवन पॉइंट कितना है? ट्वेंटी फाइव लैक्स। यहां तक समझा है? आंसर ये नहीं है। क्वेश्चन में पूछा गया है what should be the capacity of the merge factory to be operated for break even. मतलब ब्रेक इवन में अपना सेल्स कितना हो रहा है? पच्चीस लाख। तो कितना परसेंट कैपेसिटी हम कर रहे हैं? तो एज कंपेयर टू सेल्स, अगर हंड्रेड परसेंट सेल्स है पचास लाख, तो ब्रेक इवन सेल्स कितना है? पच्चीस। तो हम कितना परसेंट पे काम कर रहे हैं? पचास परसेंट पे, हाँ या नहीं?
अगर 100% सेल्स 50 लाख हो रहा है तो ब्रेक इवन सेल्स क्या है? 25। What is break even sales? इस पॉइंट पे नो प्रॉफिट नो लॉस आएगा। तो मतलब अगर मैं 25 लाख लिखता हूं और इतना खर्चा करता हूं तो मेरा प्रॉफिट विल बी जीरो। समझा मैंने क्या कहा? तो क्वेश्चन में पूछा गया क्या कैपेसिटी होगा कंपनी का, मतलब इधर मैं क्या कैपेसिटी पे काम कर रहा हूं, तो यहां पे मैं 50% कैपेसिटी पे काम कर रहा हूं। 50 लाख है तो इसके लिए हम फाइंड करेंगे capacity of merge break even point. इसका फॉर्मूला है break even point upon total sales into 100। तो ब्रेक इवन सेल्स कितना है? 25 लाख। मैंने डायरेक्ट कैलकुलेशन किया बट फॉर्मूले के हिसाब से लिख के दे रहा हूं। 50 लाख इंटू 100 कैलकुलेट करो, देखो कितना आ रहा है, 50 50 आएगा। कैलकुलेट करके देखो 50 एग्जैक्ट। मतलब हमारा कंपनी कितने परसेंट पे कैपेसिटी पे काम करना चाहिए? अगर ब्रेक इवन है तो जो भी टोटल है उसके लिए हमको कितना परसेंट काम करना पड़ेगा? 50% के बाद। जैसे इस कंपनी 60% कैपेसिटी पे काम किया, इधर 100% पे काम किया, तो मर्ज करेंगे तो ब्रेक इवन पॉइंट मतलब कंपनी को नो प्रॉफिट नो लॉस अगर करना है तो कितना परसेंट कैपेसिटी कम से कम प्रोड्यूस होना चाहिए? 50%। समझा क्वेश्चन का आंसर क्या है? समझा? तो क्वेश्चन में पूछा गया था what percentage capacity, what should be the capacity, तो it should be 50% capacity for the break even point. Understood? Clear है? डन। सेकंड क्वेश्चन पे जाओ।
क्वेश्चन में ब्रेक इवन तो इसलिए हम लोग ने पढ़ा फाइव था ना।
हाँ जी, वो तो चाहिए था। चलिए सेकंड में, what is the profitability of working 80% of integrated capacity. अगर आप 80% पे काम करना चाहते हो तो इसी टेबल को कंटिन्यू कर देता हूं। अब इंटीग्रेटेड मतलब क्या होता है? टोटल। इंटीग्रेटेड का मतलब है टोटल। मर्ज किया तो ये मेरा 100% आया, बट अब वो क्या बोलना चाह रहा है, अगर हम 80% पे काम करेंगे तो हमारा प्रॉफिट कितना आएगा? मतलब ठीक है, वो भी तुमको दे देता हूं मैं। 50 लाख 100% है, कितना परसेंट काम करने वाला है? 80%। तो 50 लाख का 80% कितना आ जाएगा? देखो 40 लाख। कैलकुलेटर पे यूज करके देखो 40 लाख। वेरिएबल खर्चा 37, 100% है, अपने को कितना परसेंट काम करने का? 80%। तो 37 लाख का 80% वैल्यू कितना आ रहा है?
Twenty nine lakh sixty.
29 लाख 60,000। माइनस कर दो, कितना आ रहा है?
Ten lakh.
दस लाख चालीस हजार। फिक्स खर्चा कितना है? Six lakh fifty, eighty percent करूंगा, मैंने कहा अभी बताया था मैंने, वो तो फिक्स ही रहेगा, तो ये आएगा सिक्स लाख फिफ्टी थाउजेंड। माइनस कर दो, कितना आ रहा है?
Three lakh ninety thousand.
Three lakh.
Ninety thousand.
समझ में आया? अभी प्रॉफिटेबिलिटी पूछा है, और प्रॉफिटेबिलिटी पूछा है मतलब पीवी रेशियो पूछा है, और पीवी रेशियो है कंट्रीब्यूशन अपॉन सेल्स इनटू हंड्रेड। तो यहाँ पे कंट्रीब्यूशन कितना है? दस लाख चालीस, और सेल्स कितना है? चालीस। Therefore PV ratio will be contribution upon sales into hundred करेंगे, यहाँ पे आ जाते हैं, कंट्रीब्यूशन है ten lakh forty thousand upon forty lakhs into hundred, that is equivalent to, divide करके बोलो कितना टाइम,
Twenty six.
ट्वेंटी सिक्स परसेंट पक्का?
कितना है?
भाई तुम लोगों ने सॉल्व किया, मेरे पास तो कैलकुलेट
लेकिन ये नहीं किया था हम लोग ने।
आपने नहीं किया था ना, अभी करो, मैं बोल रहा हूं ना।
पॉइंट सिक्स आता है।
दस लाख चालीस हजार डिवाइड बाय चालीस लाख इंटू हंड्रेड, एग्जैक्ट ट्वेंटी सिक्स आ रहा है, ठीक समझ में आया?
ट्वेंटी सिक्स
ये हो गया पीवी। प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में पूछा रहेगा तो प्रॉफिट के बेसिस पे करेंगे, बट अपने को प्रॉफिट नहीं करना है, खाली पीवी रेशियो फाइंड करना है, तो मैंने पीवी रेशियो फाइंड किया। समझ में आया? क्लियर हो गया। सेकेंड का आंसर था। और एक चीज इसमें पूछा गया है क्या, सेल्स के बारे में। क्या पूछा गया इधर? इधर पूछा गया है कि what sales will give overall profit of six lakhs. अपने को प्रॉफिट कितना कमाने का है? छह लाख कमाने का है। तो देखते हैं फॉर्मूला क्या है यहाँ पे। R O S required of sales is equals to fixed cost plus desire profit upon PV ratio. Fixed cost मालूम है छह लाख पचास हजार, प्रॉफिट कितना कमाने का है छह लाख, बराबर है, अपॉन पीवी रेशियो कितना है ट्वेंटी सिक्स परसेंट। तो ये हो गया बारह लाख पचास हजार divided by twenty six percent equivalent to
Forty eight lakh
forty eight lakhs seven thousand six hundred ninety two point thirty.
seven thousand ninety two point three zero.
बात समझ में आ गया? समझा कैसे हुआ सॉल्व? पक्का? चलिए फिर बढ़ते सेकेंड सम की तरफ, देखते हैं सेकेंड सम क्या दिया है। सेम चीज दिया है, ए हंड्रेड परसेंट पे काम कर रहा है, बी सेवेंटी परसेंट पे काम कर रहा है और सी फिफ्टी परसेंट पे काम कर रहा है। ए बी सी तीन सिमिलर प्लांट है, सेम मैनेजमेंट है, who wants to be, who want them to merge for better operation. तो मतलब अपने को ए बी सी तीनों को मर्ज करना है। टर्नओवर का मतलब होता है सेल्स, टर्नओवर का मतलब सेल्स, तो सेल्स तीनों का दिया, अमाउंट इन लैक्स दिया गया है, वेरिएबल अमाउंट इन लैक्स दिया है, फिक्स्ड कॉस्ट आपको दिया है, capacity of merge plant for break even अभी किया था मैंने, capacity of merge plant फिर profit at 75% of the capacity, अभी यहाँ पे था 80%, यहाँ पे 75%। फिर turnover from the merge plant to give a profit of 28 lakh, यहाँ पे 6 लाख, यहाँ पे 28 लाख। सेम टू सेम क्वेश्चन, खाली अमाउंट बदल गया है, दो प्लांट के जगह पे तीन प्लांट हो गया है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं तीन प्लांट के लिए कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो स्टार्ट करेंगे सेल्स से। सेल्स प्लांट ए है, प्लांट बी है, प्लांट सी है एंड देन टोटल, बराबर। तो प्लांट ए जो है वो कितना परसेंट पे, पूरा 100% पे, ए 100% पे, ये कितने परसेंट पे, 70। तो अगर 70% टू लाख एटी है, मतलब टू एटी लैक्स है, तो 100% कितना, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, कितना आ रहा है, 400 आ रहा है। सिमिलरली ये 50% अगर 150 है तो 100% कितना, 300। समझा? अरे समझ में आया? सेम विद द वेरिएबल पे जाएंगे, वेरिएबल भी कर लेते। अगर 70% 210 है तो 100% कितना, देखो कितना आ रहा है, 300। क्या बात है। और यहाँ पे अगर 50% 75 है तो 100% कितना, 150। फिक्स तो फिक्स ही रहेगा। तो कॉस्टिंग समझ में आ गया, पहले वाले का 300, दूसरे वाले का 400, तीसरे वाले का 300, 300, 400, 300। ये सेल्स हो गया। वेरिएबल 200, 300, 150। समझा? पक्का समझ में आया ना सीमा? चलिए आते तो सेल्स पे आ जाते। सेल्स यहाँ पे पहले वाले का था 300, दूसरे वाले का 400, तीसरे वाले का 300। टोटल कितना हो गया? तो ये 1000 लैक्स, अमाउंट इन लैक्स हो गया। माइनस करूंगा मैं वेरिएबल खर्चा, तो वेरिएबल दिया था पहले वाले में 200, इसमें 300 और इसमें 150। मैं रैंडमली मेरे को मालूम नहीं था, मैं ऐसे ही लिख रहा हूँ, खाली चेक कर लेंगे अपन, बराबर है ना। इसका 300, इसका 200 और इसका 150 है, बराबर है। चलिए ठीक है, आ, ऐड कर लेंगे तो 650 हो जाएगा। माइनस करेंगे तो मुझे क्या मिल जाएगा, कंट्रीब्यूशन। माइनस करते कंट्रीब्यूशन ले लेते 100, यहाँ पे भी 100 और यहाँ पे 150, टोटल ये हो जाएगा 350। माइनस करेंगे एफसी यानी कि फिक्स्ड कॉस्ट। फिक्स्ड कॉस्ट कितना दिया है एक बार चेक कर लेते। फिक्स्ड कॉस्ट दिया 70, 50, 62, बराबर है। तो 70, 50 और 62, 70, 50, 62, टोटल कर लेंगे यहाँ पे कितना आ रहा है 182। चलिए ठीक है, माइनस कर लेंगे तो अपने को प्रॉफिट मिल जाएगा। पहले वाले में 30, दूसरे वाले में 50, यहाँ पे आपको आ जाएगा 8, कितना 88 ना, पक्का 14 15 बराबर है। ऐड कर लो, अ, 168, शायद
हम्म।
168 ना, यहाँ तक क्लियर है, पक्का क्लियर, दिस इज डन। अब जो अपन ने पिछले सम में किया था सेम यहाँ पे करेंगे। सबसे पहले हम फाइंड करेंगे पीवी रेशियो। पीवी रेशियो का फॉर्मूला क्या है? Contribution upon sales into 100। मर्ज का कंट्रीब्यूशन कितना है? 350। मर्ज का सेल्स कितना है? 1000 इंटू 100। दो जीरो दो जीरो कट, एक जीरो एक जीरो कट, 35%। अभी इससे हम क्या फाइंड करेंगे? Break even point. Break even point का फॉर्मूला है fix cost upon PV ratio. Fix cost है 182 और पीवी रेशियो है 35%। फट से ब्रेक इवन पॉइंट
Five twenty. Five twenty.
520 lakhs. अब ये ऑपरेशन कंबाइन करना है तो कितना परसेंट कैपेसिटी पे चल रहे हैं हम, ये है 1000, तो यहाँ पे combine break even point will be fix cost upon, sorry fix cost नहीं यहाँ पे आएगा, यहाँ पे बीईपी आ जाएगा। चलिए ठीक है, यहाँ पे आएगा BEP upon turnover total sales, that is 520 upon 1000 into 100, into 100 मतलब नहीं किया तो भी चलेगा, ये आपको आएगा 52%, क्योंकि अमाउंट इन परसेंटेज चाहिए इसके लिए। समझ में आया क्या?
ये फर्स्ट वाले
ये फर्स्ट वाले क्वेश्चन का 3 आंसर हुआ। पहले पीवी, पीवी से ब्रेक इवन, ब्रेक इवन से ये अपना आंसर है।
वो जो मर्ज प्लांट
तो हमारा आंसर कैपेसिटी मर्ज प्लांट का कितना परसेंट कैपेसिटी होना चाहिए? 50। मतलब आप अगर काम कर रहे हो तो 52% कमा करोगे मैन्युफैक्चर तो आपको कोई प्रॉफिट कोई लॉस नहीं होएगा। समझ में आया ये सीमा? पक्का। सेकेंड क्वेश्चन पे जाते हैं। अब सेकेंड क्वेश्चन में क्या पूछा है? 75% कैपेसिटी। अब 75% कैपेसिटी मतलब 1000 का 75 कितना आएगा? 750 बोला है ना, 75% मर्ज कैपेसिटी 750। 650 का 75% कैलकुलेट कर लो, 487.5।
Four eight seven point five.
राउंड ऑफ नहीं करना, 0.5 में ही रखना उसको। सर क्यों? बिकॉज अमाउंट इन लैक्स है तो राउंड ऑफ करने का घाई नहीं करते। यहाँ पे माइनस कर दीजिए, कितना आ रहा है?
ये, ये क्या किया? Four eight seven point five.
650 का 75%, इसके पहले 80% लिया था, अभी 75% माइनस कीजिए, कितना आ रहा है?
Sixty two
Two sixty two point five. But seventy five percent दो ना।
0.5। ठीक है, fixed will be same 182, fixed में तो चेंज होता नहीं है,
Eight zero point five.
कितना?
Eight zero point five.
0.5। डन। अब इसके लिए हमको पीवी फाइंड करना है। पीवी रेशियो फॉर्मूला है contribution upon sales into 100, बराबर है। यहाँ पे ले लेता हूँ contribution upon sales into 100। Contribution कितना है भाई यहाँ पे? 262.5। सेल्स कितना है? 750 इंटू 100, yes very good, 35%।
समझ में आया? एंड द लास्ट क्वेश्चन था क्या? लास्ट क्वेश्चन में बोला था अगर सेल्स इतना है, कितना है 28, सॉरी प्रॉफिट 28 लाख है तो सेल्स कितना है वो पूछा गया है, बराबर है। यहाँ पे वापस से आरओएस का फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। ROS will be fixed cost plus desire profit upon PV ratio. Fixed cost कितना है 182, प्रॉफिट कितना है 28 अपॉन पीवी रेशियो कितना है 35%, दैट इज इक्वल्स टू 262 सेल्स का अमाउंट। बात समझा? क्लियर हुआ? 100% क्लियर है। लास्ट हम तुमको असाइनमेंट दे रहा हूँ, सेम टू सेम है, एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ, लेकिन सब लोग असाइनमेंट में करेंगे। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वो कमेंट के अंदर या Telegram के ऊपर मेरे को अपडेट कर देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है जरा एक बार चेक करते हैं। हाँ जी बोलिए।
लास्ट का आंसर शायद हाँ, सिक्स हंड्रेड आ रहा है।
रॉन्ग है? नहीं कोई नहीं, आप बोलोगे वो लिखूंगा, मेरे को क्या है।
सिक्स हंड्रेड आ रहा है।
182 प्लस 28 डिवाइड बाय 35%,
सिक्स हंड्रेड आ रहा है।
600 आ रहा है। चलिए फिर 600 कोई नहीं, 600 लिख देते, आप जो बोलोगे वही, मैंने तो आंसर भी नहीं देखा है। 600 ठीक है, समझ में आया क्या?
प्लस
चलिए कोई नहीं, होता है ये उम्र में, इट्स नॉर्मल। आगे बढ़ते,
करना।
क्या नहीं आ रहा है? लाओ मैं कर लेता हूँ। हो सकता है कि भाई किसी मोबाइल पे कुछ और आ रहा है। 182 प्लस 28 आ रहा है 210, डिवाइड बाय 35% कर रहे हैं तो मेरे को इस पे भी 600 आ रहा है, मतलब सही जा रहे हैं हम।
टू सिक्स टू आया।
आ, उम्र में होता है बेटा, वो मोबाइल पे ना कर रहे हैं आप, मोबाइल का जो कैलकुलेटर में आंसर डिफर करता है, बिकॉज मोबाइल जो है बोर्ड मास रूल अप्लाई नहीं करता है, कैलकुलेटर बोर्ड मास रूल अप्लाई करता है। देयर इज समथिंग डिफरेंट, इसके लिए आपको कैलकुलेटर यूज करना चाहिए। ठीक है, यहाँ तक। अब आते थर्ड वाला जो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ये सबको असाइनमेंट में करना है। प्लांट 100% 60%, क्वेश्चन नंबर सेकंड जैसा ही है, ये 100% कैपेसिटी है, 60% कैपेसिटी है। Break even point of the merge plant, खाली break even point of the merge plant पूछा है, कैपेसिटी वगैरह नहीं पूछा है, बट आप ट्राई करना कैपेसिटी भी फाइंड कर लो, कोई यूज नहीं है बट कर लेना। फिर capacity of the merge plant to operate, देखो दिया यहाँ पे अलग से स्पेसिफाई कर दिया, उसके साथ किया नहीं, तो पहले ब्रेक इवन और फिर कैपेसिटी। फिर profit earned if the merge plant is operated at capacity level of 80%, 80% capacity पे फाइंड करना है। समझ में आया क्या? इतना कर सकते हो तो इतना करेंगे तो हमारा आपका जो टॉपिक है managerial decision, उसमें आई कैन से हमने 70% कंप्लीट कर लिया है। और भी बाकी कुछ चीजें थोड़ी बहुत और रहेगी इसके अंदर, वो भी अपन कवर करेंगे, तो ये लेसन कंप्लीट होगा। ये लेसन बेस्ड है कंसेप्ट्स के ऊपर, अलग-अलग कंसेप्ट्स के ऊपर। प्रोडक्ट मिक्स वाला देखा था पहले, फिर डिसीजन वाला देखा था, आज ये देख रहे हैं, इसके पहले हमने कॉस्ट शीट वाला सम देखा है। तो इसके अंदर कंसेप्ट बहुत ज्यादा है, बट चीजें सब में वही हो रही है। तो अगर आप प्रॉपर प्रैक्टिस करोगे तो क्वेश्चन समझ में आएगा, क्वेश्चन ने क्या डिमांड किया, और फिर उतना आप सॉल्व कर सकते हो। ठीक है क्या? तो आज के लिए इतना ही। होपफुली आपको वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching the video.